हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच बहुत ही धमाकेदार सीरीज होने वाली है। दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला है। पहला टेस्ट मैच 15 मई को शुरू होने वाला है, तो उससे जुड़े कुछ आपके सामने स्टैट्स रखूंगा मैं, और क्या pitch report रहने वाली है, क्या प्लेइंग 11 होने वाली है और क्या वेदर रिपोर्ट रहने वाली है, आपके सामने पूरी डिटेल रखूंगा। वीडियो में एंड तक जरूर जुड़े रहें। आपको ये भी बताऊंगा कि मुकाबला कौन जीत सकता है और इसके पीछे की बड़ी वजह भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मुकाबला हो कहाँ रहा है। Zahur Ahmed Chowdhury stadium जो कि है चट्टोग्राम में, काफ़ी शानदार स्टेडियम है और काफ़ी रिच हिस्ट्री इसकी रही है। बांग्लादेश ने काफ़ी शानदार मैचेस यहाँ खेले हैं और उनकी टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और एक टाइम पे जो शाकिब अल हसन थे वो कोविड के चलते बाहर हो गए थे, परंतु उन्होंने टेस्ट क्लियर कर दिया और उन्होंने टीम में वापसी करी है। इसके बाद बात करते हैं हम कि क्या स्टैट्स कहते हैं यहाँ के। अगर यहाँ की हम बात करें, यहाँ पर 21 मुकाबले हुए हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 8 मुकाबले जीती है और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम 7 मुकाबले जीती है। यानी कि आपको बल्लेबाजी अच्छी करनी पड़ेगी यहाँ पर, तभी आप मुकाबला जीतेंगे, या फिर यहाँ पर जो ज़्यादातर मुकाबले हैं वो यहाँ पर ड्रॉ ही हुए हैं और आपको थोड़ा सा एफर्ट यहाँ लगाना पड़ेगा। अगर हम यहाँ बात करें कि pitch report की यहाँ की क्या कहती है, वो कहती है कि यहाँ पर स्पिनर्स को मदद मिलेगी। इनिशियल स्टेजेस पे अगर पेसर्स अच्छी गेंदबाजी करें तो वो विकेट ले जाएंगे। अगर एक बार बैट्समैन को अच्छी स्टार्ट मिल गई तो आपको वो लंबे स्कोर और लंबे सो लगाते हुए दिख सकते हैं, जो कि एक बड़ी परेशानी बन सकती है। अगर आप टॉस जीते तो पहले आप बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, आप लंबा करेंगे, जैसे जैसे ये पिच खुलेगी तो बल्लेबाजों को मदद मिलती रहेगी। पाँचों दिन थोड़ा बहुत आपको ऐसा कुछ चेंज देखने को मिल सकता है। यहाँ पर जो पिछले मुकाबले हुए तो आपको ज़्यादातर आपको पता ही है, इस पिच पर दस मुकाबले हुए हैं रिसेंटली, जिसमें से दो बांग्लादेश जीती है और चार हारे हैं वो और बाकी ड्रॉ रहे हैं। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि जो बांग्लादेश है यहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम आई है, लाइक साउथ अफ्रीका आई है, जो कि काफ़ी अच्छा गेम खेलकर यहाँ पर गई थी। और रिसेंट मुकाबलों की अगर हम बात करें तो श्रीलंका पिछले पाँच में से दो मुकाबले जीती है एंड बांग्लादेश पिछले पाँच में से एक मुकाबला जीती है, परंतु जिस टीम से जीती है तो वो आपके सारे डाउट क्लियर कर देगी। अब हम यहाँ बात करते हैं दोनों ही टीमों का प्लेइंग 11 क्या होने वाला है, जिसका आप सबको बेसब्री से इंतजार था। पहले हम बात करते हैं बांग्लादेश की, तो उनकी जो ओपनिंग जोड़ी होने वाली है उसमें आपको तमीम इकबाल दिखेंगे और हसन जॉय दिखेंगे, जिन्होंने साउथ अफ्रीका में बहुत ही शानदार शतक चढ़ा था। उसके बाद अगर हम बात करेंगे शाकिब अल हसन वापसी कर रहे हैं टीम के अंदर। उसके बाद आपको मुशफिकुर रहीम, मोमिनुल हक कप्तान है इनके, और जब भी बांग्लादेश में खेलते हैं मोमिनुल हक आपको कुछ शानदार करते हुए दिख सकते हैं। इनकी रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, परंतु कप्तान है, एक मैं चाहता हूं कि ये अच्छी वापसी करे। इसके बाद आपको देखेंगे लिटन दास, फिर यासिर अली या फिर नजमुल हुसैन शांतो में से कोई एक खेलता आपको दिख सकता है। Then उसके बाद आपको दिखने वाले हैं नईम हसन, एक नए खिलाड़ी को मौका देंगे। Then उसके बाद शरीफुल इस्लाम, खलीद अहमद और तैजुल इस्लाम। तैजुल इस्लाम एक अच्छे गेंदबाज है। मेहदी हसन इसलिए बाहर है क्योंकि वो चोटिल हो गए थे। बांग्लादेश प्रीमियर लीग चल रही थी अभी एक, ढाका प्रीमियर लीग। अब हम बात करते हैं कि श्रीलंका की टीम का क्या प्लेइंग 11 कॉम्बिनेशन होने वाला है। उनके कैप्टन होने वाले हैं करुणारत्ने, जो कि इंडिया के खिलाफ भी अच्छी परफॉर्मेंस करके गए हैं।
ओशेड फर्नांडो उनके साथ ओपनिंग करने वाले हैं। उसके बाद आपको दिखने वाले हैं कुशल मेंडिस, अच्छे बल्लेबाज है। उसके बाद आपको दिखने वाले हैं दिनेश चांडीमल, चांडीमल के बाद Angelo Mathews, Dhananjaya de Silva, then Niroshan Dickwella and Madushanka, B Fernando, Jayawickrama और लसीत एम्बुलदेनिया। बहुत ही अच्छी टीम इनकी भी होने वाली है। तो अगर हम बात करें कि विनिंग फैक्टर, तो यहाँ पर श्रीलंका की टीम को मैं 45% दूंगा और बांग्लादेश की टीम को मैं सेम 47% देने वाला हूँ। और जो बाकी रिसेंट है वो ड्रॉ। यहाँ पर जो ज़्यादातर चांसेस है ना वो यहाँ पर हैं ड्रॉ रहने के। दोनों ही टीमों का अच्छा बल्लेबाजों का सेटअप है। अगर हम यहाँ की हम डे की बात करें, यहाँ पर डे रिपोर्ट क्या कह रही है, वेदर रिपोर्ट क्या कह रही है, तो वो कह रही है कि यहाँ पर हैं बारिश के आसार। यहाँ पर आपको वेदर फोरकास्ट काफ़ी डिफरेंट दिखने वाला है। पूरी तरीके से धूप खिलती हुई अगर आपको दिखती है तो काफ़ी मुश्किल है वो। और यहाँ पर आपको बीच बीच में बूंदाबांदी देखने को मिलेगी और यहाँ पर अगर बारिश होती है तो गेंदबाजों का दबदबा देखने को मिल सकता है। यहाँ पर वेदर बहुत कुछ बयां करेगा। जैसे आप देखते हो कि इंग्लैंड में अगर बारिश आ जाती है तो पिच में नमी आएगी और नमी आएगी तो बल्लेबाजों को काफ़ी परेशानी आने वाली है। और यहाँ पर आपको एक्साइटिंग मैच देखने को मिल सकता है। मेरे हिसाब से बोरिंग बिल्कुल नहीं होगा। एंड अगर आपको इस वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अच्छे लगे तो वीडियो कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये मुकाबला कौन जीतने वाला है। और इंडिया में मुकाबला साढ़े नौ बजे देख सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अमेजिंग कंटेंट के साथ।